नमस्कार दोस्तों, मैं जतिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Crypto Money Mantra के एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम आपको सजेस्ट करने वाले हैं पांच ऐसे कॉइन्स जिनके अंदर अगर आप एक शॉर्ट टर्म ट्रेड लेना चाहें, उनको होल्ड करना चाहें लंबे समय के लिए, सारे ही सिचुएशन में वो जो कॉइन्स हैं वो फिट हो जाते हैं और काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं आने वाले कुछ समय के अंदर, शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म के अंदर भी। तो ऐसे पांच कॉइन्स मैं आपको आज के इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं जिनके अंदर आप ट्रेड कर कर काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर कर भी काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो दोस्तों अभी इस वीडियो में आपको वही सारी चीज़ें बताने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बारी आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल दबा लीजिएगा, बेल आइकन को भी ऐसे दबा लीजिएगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिल सके हमारे वीडियो से रिलेटेड। और साथ ही साथ इस वीडियो का जरूर लाइक कर दीजिएगा ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके आप सब लोग के लिए ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों अब इस वीडियो को शुरू करते हैं और चलेंगे फटाफट हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर, जहां पर हम आपको बताएंगे आज का पहला कॉइन। तो ये रहा पहला कॉइन जिसका नाम है जिलिका, ZIL इसका टिकर है और ये Binance पर अवेलेबल है। और यहाँ पर अगर आप चाहें तो इस कॉइन को बाय कर सकते हैं। इसका price चला 0.05 के आसपास। और यहाँ पर मैं अभी आपको जिलिका का चार्ट खोल के दिखा देता हूँ। पहले मैंने BTC का चार्ट खोला हुआ था और जिलिका का चार्ट दिखा देते हैं कि क्या कुछ सिचुएशन चल रही है, क्या कुछ यहाँ पर प्राइजेस दिख रहे हैं और कितना डाउन है ये एक्चुअली अपने हाई से। तो चार्ट आप सब लोगों के सामने ही है और आप देख रहे हैं यहाँ पर क्लियरली कि ये एक सपोर्ट था यहाँ पर जिलिका के चार्ट के ऊपर। मैं यहाँ पर आप सब लोगों को दिखा देता हूँ, ये रहा वो सपोर्ट जहाँ से कि जिलिका जो है वो बाउंस करने की कोशिश कर रहा है, राइट। और मैं आप सब लोगों से कहूँगा कि अभी ये 0.051 के आसपास अवेलेबल है। बहुत बहुत इसका price जो है वो डाउन है इस समय पर। इसका जो हाई price था वो 26 सेंट्स तक गया था, अभी सिर्फ और सिर्फ 5 सेंट्स का मिल रहा है। अगर इसको अपने ऑल टाइम हाई भी जाना है यहाँ से तो करीब करीब यहाँ से 5x होना पड़ेगा अपने ऑल टाइम हाई तक रीच करने के लिए। मैं कहूँगा कि अगर आपको इसको ट्रेड कर कर पैसा कमाना है तो आप यहाँ पर 12 सेंट के आसपास जो है वो एग्जिट कर सकते हैं। पहला इसका टारगेट रहेगा एट नाइन सेंट्स के बीच में, राइट। और उसके बाद जो दूसरा टारगेट रहेगा वो 12 सेंट का रहेगा और तीसरा टारगेट यहाँ पर 14 सेंट्स का रह सकता है। और ऊपर अगर आप और बेचना चाहें तो 17 सेंट्स तक भी इसको आप यहाँ पर होल्ड कर सकते हैं अगर आप ट्रेडिंग पर्पस के लिए कर रहे हैं तो। ऑफकोर्स आप ये लेवल्स नोट कर लीजिए और इसको आप जो है वो ट्रेड कर कर पैसा कमा सकते हैं। यहाँ पर फिबोनाची लेवल्स मैंने लगा रखे हैं और इसके हिसाब से आप ट्रेड कर सकते हैं और आप इसको ट्रेल कर कर ही यहाँ पर ट्रेड कीजिएगा। जैसे जैसे ये ऊपर की तरफ जाता रहे आप अपने टारगेट्स जो है वो लॉक करते चलिएगा। पहला टारगेट हिट होते ही आप नीचे एंट्री पर अपना स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा और सेकंड टारगेट हिट होते ही फर्स्ट टारगेट को अपना स्टॉप लॉस बना लीजिएगा।
ऐसे करके आप इसको ट्रेल करते रह सकते हैं, राइट। या फिर आप थोड़ा बहुत अपने आप से खुद से भी थोड़ा बहुत रिसर्च करके अगर आप करना चाहें तो ऑफकोर्स इस कॉइन के अंदर काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल लगता है मेरे को। इस कॉइन के अंदर अपनी रिसर्च कीजिए और डेफिनेटली आप यहाँ से पैसा ज़रूर कमा पाएंगे आने वाले वक्त के अंदर। तो यहाँ पर अब हम बात करेंगे अपने अगले कॉइन के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर कॉइन है, काफ़ी अच्छा कॉइन है, बहुत ज़्यादा इसको शिल किया जाता है और अब ये मेटावर्स के अंदर भी आने वाले हैं और कॉइन का नाम है शिबा, राइट। तो शिबा I N U हम लोग सब लोग जानते हैं इसको, शिबा कॉइन को। और इस समय पर फोर्टीन्थ नंबर की रैंक पर ये है, टॉप 15 कॉइन्स के अंदर आ रहा है ऑफकोर्स शिबा I N U coin. तो इसको शिट कैटेगरी में रखना तो सही, सही बात नहीं होगी क्योंकि अब ये मेटावर्स के अंदर भी आ रहे हैं। इस समय पे जो price चल रहा है वो चल रहा है जीरो पॉइंट, उसके बाद चार बारी जीरो, उसके बाद ट्वेंटी थ्री हंड्रेड, राइट। काफ़ी अच्छा इसके अंदर उछाल हमने पिछले एक दो दिन के अंदर देखा है। अभी चार्ट के ऊपर बात कर लेते हैं कि चार्ट के ऊपर क्या कुछ सिचुएशन चल रही है। तो मैं यहाँ पर शिबा का चार्ट खोल लेता हूँ और जैसे ही मैंने यहाँ पर शिबा का चार्ट खोला तो आप देख सकते हो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा गिरा हुआ है अपने टॉप से लेकर यहाँ तक। और अगर इसको भी अगर ऊपर की तरफ जाना है और अपने ऑल टाइम हाई को अगर रीच करना है तो करीब करीब यहाँ से 4.5x होना पड़ेगा, मतलब 4x 5x के बीच में 4.5x लगभग लगभग होना पड़ेगा। और उसके बाद ये यहाँ पर जो है ये एक अच्छी ग्रोथ जो है वो मानी जाएगी। और उसके बाद भी ये रुकेगा या नहीं रुकेगा और ऊपर चला जाएगा इसका कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि ये कॉइन एक ऐसा कॉइन है जिसको बहुत ज़्यादा एलॉन मस्क और बाकी सारे भी जो लोग हैं वो इसको शिल करते रहते हैं और इसकी जो शिबा आर्मी है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है इसको लेकर। तो यहाँ पर आने वाले वक्त के अंदर हमको काफ़ी अच्छा यहाँ पर इसके अंदर प्रॉफिट मिल सकता है। ये अभी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो है अपने बॉटम से बाउंस करने की कोशिश कर रहा है। तो मेरे हिसाब से इस कॉइन को अगर आप बाय कर कर होल्ड करें कुछ समय के लिए तो यहाँ पर 6000, मतलब अभी जो 2300 चल रहा है, चार बारी जीरो के बाद 2300 के आसपास चल रहा है, यही चीज़ हमको जो है हो सकता है कि 6000 के आसपास के लेवल्स के आसपास मिल जाएगी या 5200 के आसपास के लेवल के आसपास मिल जाएगी। तो यहाँ से टू एक्स, टू एक्स से थ्री एक्स होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है शिबा के लिए, पहले भी ऊपर की तरफ जा चुका है और Shiba is a good coin now. So यहाँ पर आज की डेट में सबको ही जानता है शिबा कॉइन के बारे में, तो मेरे हिसाब से इस कॉइन को बाय कर कर होल्ड करना चाहिए, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकता है आने वाले वक्त के अंदर। अगला जो कॉइन हम बात करने वाले हैं वो है ओशन कॉइन। मैं यहाँ पर फटाफट इसका price खोल लेता हूँ और आप सब लोगों को दिखा देता हूँ price क्या चल रहा है, उसके बाद जो price एक्शन पे क्या कुछ चल रहा है। 63 सेंट्स का एक कॉइन चल रहा है यहाँ पर। जो रैंक है इसकी वो 226, इसकी जो मार्केट कैपिटल है वो भी इस समय पर काफ़ी ज़्यादा कम है, 276 मिलियन की सिर्फ और सिर्फ मार्केट कैपिटल है। इसका मतलब है कि आने वाले वक्त के अंदर ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। लगभग लगभग 80% के आसपास जो है वो कॉइन्स अनलॉक्ड है, सर्कुलेटिंग सप्लाई 80% ऑलरेडी मार्केट के अंदर यहाँ पर आ चुकी है। 70 टू 80%, नॉट एग्जैक्टली 80%, लेकिन 70 टू 80% जो है मार्केट के अंदर सप्लाई आ चुकी है इसकी, और यहाँ पर आने वाले वक्त के अंदर काफ़ी अच्छा ग्रो कर सकता है। इसका चार्ट आप सब लोगों को दिखा देते हैं ओशन का कि किस तरीके से यहाँ पे चल रहा है। तो ये ओशन का मैंने यहाँ पे चार्ट खोला और जब मैं यहाँ पे ओशन का डेली चार्ट खोलता हूँ तो आप सब लोग देखेंगे कि इस समय पे 63 सेंट्स का ट्रेड जरूर कर रहा है, लेकिन ये ऊपर का जो इसका जो price है, जो इसका हाई आज तक का है, वो है 1.90। अगर इसको इस लेवल तक भी टच करना है तो यहाँ से 3x होना पड़ेगा, राइट। और ये ऐसे कॉइन्स हैं जो कि आने वाले वक्त के अंदर काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं, ये अपने ऑल टाइम हाई पर रुकने वाले नहीं है। यहाँ पर आप इन कॉइन के अंदर शॉर्ट टर्म में पैसा भी कमा सकते हैं और साथ ही साथ आप इनके अंदर इन्वेस्टमेंट कर कर होल्ड भी कर सकते हैं इन कॉइन्स को। जो मैं सारे के सारे कॉइन्स आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ, वो सारे कॉइन्स बहुत ही ऐसे कॉइन्स हैं जिनको होल्ड कर कर रखेंगे तो ज़्यादा लंबे समय तक तो ज़्यादा अच्छा फायदा होगा। अगर शॉर्ट टर्म के अंदर इसको मैं प्रॉफिट कमाकर आप एग्जिट करना चाहते हैं, सिर्फ आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आप ट्रेड भी कर सकते हैं। मेरे हिसाब से इसका जो शॉर्ट टर्म का टारगेट होना चाहिए वो वन डॉलर के आसपास होना चाहिए और वन डॉलर से लेकर ये ऊपर की रेंज में जो जहाँ तक जा सकता है वो मेरे हिसाब से 1.2 इसका नेक्स्ट टारगेट होना चाहिए। एंड then यहाँ पर काफ़ी अच्छी यहाँ पर इसकी वॉल्यूम है तो 1.37 या फिर 1.35 के आसपास के लेवल्स तक जा सकता है, राइट। ये जो इसका पहले जो हाई था उसी के आसपास ये दोबारा से भी जा सकता है। यहाँ पर कुछ समय पहले जो ये जो हाई बनाया था इसी के आसपास हम इसको दोबारा भी आते हुए देख सकते हैं। तो ये जो, जो मैंने टारगेट्स अभी आप सब लोगों को दिए हैं ये हॉरिजॉन्टल लेवल्स के हिसाब से दिए हैं और इनको आप फॉलो कर सकते हैं और यहाँ पर ट्रेल करके यहाँ पर आप प्रॉफिट बना सकते हैं आने वाले वक्त के अंदर, mid short to mid term के अंदर। मतलब कि आप करीब करीब एक महीने का विजन रख के चलिएगा इसके अंदर अगर आपको प्रॉफिट कमाना है तो। अभी मार्केट बुलिश हो रहा है धीरे धीरे करके, तो यहाँ पर इन कॉइन्स के अंदर अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी दिखती है मेरे को, जो कि आप बाय कर कर होल्ड कर सकते हैं। हाँ ऑफकोर्स अगर ये थोड़ा बहुत नीचे की तरफ मिले, अगर ये आपको अभी एट प्रेजेंट 63 सेंट्स का जैसे मिल रहा है, तो अगर ये 59 सेंट्स के आसपास, 60 सेंट्स के आसपास भी मिले तो भी आपको इसको बाय जो है वो करना चाहिए धीरे धीरे करके पार्ट्स में, और इसमें बाइंग कर कर होल्ड करना चाहिए। मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगा आने वाले कुछ वक्त के अंदर। तो ये ओशन कॉइन हो गया। ओशन कॉइन के बाद जो अगला कॉइन है वो अब हो चुका है Binance का कॉइन और काफ़ी अच्छा जो है वो रिजल्ट दे सकता है, जिसका नाम है S X P swipe coin. कुछ ही समय पहले इसके लिए एक अनाउंसमेंट आई थी कि अब Binance के पास इसकी पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है स्वाइप की। एट प्रेजेंट 218 नंबर की रैंक पे ट्रेड कर रहा है। आप और मैं सब लोग जानते हैं कि Binance मार्केट में सबसे बड़ा लीडर है crypto currency एक्सचेंज के मामले में। कोई सी भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि Binance एक्सप्लोर नहीं करता। और आज की डेट के अंदर अगर हम बात करें स्वाइप कॉइन के बारे में, तो swipe coin one of the coin है जो कि बहुत ज़्यादा बॉटम पर इस समय पर रखा हुआ है। हम सब लोगों ने Wazirx को पंप होते हुए देखा, Binance को पंप होते हुए देखा, FTT को पंप होते हुए देखा, जो कि सारे के सारे कॉइन्स Binance की कैटेगरी में ही आते हैं बेसिकली। तो Binance की कैटेगरी में इसलिए आते हैं क्योंकि Wazirx जो अब एक्सचेंज है वो Binance का है, FTT का कोलैबोरेशन पूरा का पूरा Binance के साथ है, F, FTX जो एक्सचेंज है उनका ही कॉइन है FTT।
तो यहाँ पर अब जो ये नई चीज़ जो अब Binance के हाथ में है वो है स्वाइप, मतलब कि प्रोडक्ट नया नहीं है लेकिन नया नया एक्वायर एक तरीके से, या फिर हम नई नई रिस्पॉन्सिबिलिटी कह सकते हैं स्वाइप की, जो कि अब पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी Binance की है। तो डेफिनेटली Binance आने वाले वक्त के अंदर इस कॉइन को बहुत अच्छे तरीके से पंप कर सकता है, बहुत अच्छे तरीके से ऊपर लेके जा सकता है, जैसे Wazirx को पंप किया था, जैसे FTT pump हुआ है, और बहुत सारे कॉइन्स हैं मार्केट के अंदर जो Binance के लिए, Binance के नाम से ही सिर्फ और सिर्फ चलते हैं। तो यहाँ पर मैं आप सब लोगों से कहूँगा कि यस, इस कॉइन के अंदर ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए। इसका चार्ट दिखा देते हैं आपको। तो SXP के ऊपर अगर हम जाएं तो ये SXP USDT pair के अंदर हमने चार्ट अभी खोला है और आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा बड़ी गिरावट के अंदर है। इसका ऑल टाइम हाई था 5.86, एट द मोमेंट ये price चल रहा है 1.52 का। अगर इसको अपने ऑल टाइम हाई पर भी जाना है तो यहाँ से करीब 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 4x होना पड़ेगा और 4x होने के बाद ये अपने ऑल टाइम हाई को टच करेगा। और अगर आप इसका एक बड़ा प्रोस्पेक्टिव देखेंगे चार्ट का, तो मेरे हिसाब से तो ये अपने ऑल टाइम हाई के आसपास भी रुकने वाला नहीं है। ये एक जिस तरीके का पैटर्न बना रहा है, ये फाइव डॉलर का कॉइन नहीं हो सकता। ये कॉइन बहुत एक लंबी रेस का घोड़ा कॉइन है, इसको बाय कर कर होल्ड ज़रूर करना चाहिए। आपके पोर्टफोलियो में SXP एक ऐसा कॉइन होना चाहिए जो कि सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में भी अगर हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और स्पेशली ऑन this price 1.52, या फिर अगर मैं बात करूं अगर यहाँ से 50% डाउन होकर भी अगर ये नीचे आ जाए तो हमको यहाँ से 50% डाउन तक भी इस कॉइन को ज़रूर खरीदना चाहिए। मतलब कि अभी इस समय पे 1.52 चल रहा है, अगर ये मेरे को 80 सेंट्स तक भी मिले, मैंने एक लेवल यहाँ पर 80 सेंट्स पे भी मार्क किया हुआ है अपने चार्ट्स के ऊपर, जो कि ये अगर हम मार्क करना चाहें तो ये कर सकते हैं इस तरीके से 77 80 सेंट्स के आसपास। अगर ये इस लेवल पर भी मिले तो भी कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से। इस कॉइन को रेगुलरली बाय करते रहना चाहिए, डीसीए करते रहना चाहिए और जितना अच्छा हो सके उस कॉइन को बाय कर कर होल्ड करें और आने वाले वक्त के अंदर इसमें बम्पर प्रॉफिट जो है वो कमाया जा सकता है मेरे हिसाब से। तो ये है SXP को लेकर। और अगला जो कॉइन है वो भी Binance का ही कॉइन है जिसके बारे में हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे, जिसका नाम है WRX Wazirx coin. क्योंकि ये अब ऐसा कॉइन हो चुका है जो कि अब काफ़ी ज़्यादा गिरावट में अवेलेबल है और काफ़ी समय से इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है वन डॉलर के अराउंड, और अभी समय पे price चल रहा है 0.99, मतलब कि वन डॉलर के भी नीचे। तो यहाँ पर आप सब लोगों को चार्ट दिखा देते हैं Wazirx का, W R X U S D T, जो कि आप सब लोग देख लेंगे कि काफ़ी लंबे समय से इसके अंदर जो है वो कंसोलिडेशन चल रही है। आप क्लियरली देखिए कि ये six point six, six point six six के बाद यहाँ पर ये 6.66 तक ऊपर की तरफ गया था करीब करीब, और उसके बाद ये यहाँ पर जब गिरा तो रेगुलरली इसका जो price है वो यहाँ पर दो डॉलर से नीचे ही रहा, राइट। तो ये दो डॉलर से नीचे ही रहा और अभी इस समय पर वन डॉलर के भी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर अगर टू डॉलर जो इसका फर्स्ट लेवल ऑफ रेजिस्टेंस है वहां तक भी गया तो टू एक्स तो बनता ही है क्लियर क्लियर। और यहाँ पर अगर ये फिबोनाची के हिसाब से अगर हम देखें और यहाँ पर हमको ये ज़ीरो पॉइंट जो 61.8 परसेंट की रिट्रेसमेंट है 0.618 की जो रिट्रेसमेंट है, अगर हम वहाँ तक भी अगर इसको सोचें कि ये ऊपर की तरफ जा सकता है, जो कि यूजुअली कॉइन्स जब फिबोनाची लेवल पर बाउंस करते हैं तो इस लेवल तक बाउंस करते हैं, तो आने वाले वक्त के अंदर हमको ये मिड टर्म के अंदर, मैं शॉर्ट टर्म तो नहीं कहूँगा, लेकिन मिड टर्म के अंदर हो सकता है कि हमको ये चार डॉलर फोर पॉइंट थ्री जीरो के आसपास भी शायद नज़र आ जाए, लेकिन इसको टाइम लगेगा थोड़ा सा और अच्छा ये रिस्पॉन्स दे सकता है आने वाले वक्त के अंदर। बहुत लंबे समय के बाद मैं Wazirx कॉइन को अब एक्चुअली रिकमेंड कर रहा हूँ, और मैं रिकमेंड इसीलिए ही कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत लंबे समय से कंसोलिडेट कर रहा है और पहले भी जब ये टेन सेंट्स और ट्वेंटी सेंट्स के आसपास लगभग लगभग ट्रेड किया करता था, मैंने तभी भी लास्ट ईयर भी इस कॉइन को सजेस्ट किया था और उसके बाद ये जो है बूम करके ऊपर की तरफ गया था। अभी भी कुछ ऐसा ही सिनेरियो नज़र आ रहा है कि आने वाले वक्त के अंदर ये कॉइन्स जो है वो ऊपर की तरफ जा सकते हैं। और एक्सचेंज एक ऐसा बिजनेस है जहां पर कि प्रॉफिट होना ही होना है, क्योंकि कोई सा भी एक्सचेंज हो वहां पर उन लोगों को कमीशन मिलती है, मतलब कि एक्सचेंज को कमीशन मिलती है जब भी आप ट्रेड करते हैं। तो कोई सा भी ट्रेड करते हैं तो उनका इनकम तो बन ही रहा है, चाहे मार्केट ऊपर जा रही है चाहे मार्केट नीचे जा रही है, चाहे स्टॉप लॉस हिट हो रहा है चाहे कुछ भी हो रहा है, उनको ट्रेडिंग कमीशन मिलेगी ही मिलेगी। तो इसी वजह से उनकी जो ग्रोथ है, जो एक्सचेंजेस की ग्रोथ है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। इसीलिए मेरा मानना यह है कि ऐसे कॉइन्स जो कि एक्सचेंजेस के कॉइन है, इनके ऊपर ज़रूर नज़र रखनी चाहिए। जब भी ये कॉइन बॉटम के आसपास अपने अवेलेबल हो, इनको ज़रूर और ज़रूर बाय कर कर होल्ड करना चाहिए। अभी इस समय पर काफ़ी ज़्यादा बॉटम पर है, मेरे हिसाब से इसको बाय कर कर होल्ड कर लेना चाहिए। आने वाले वक्त के अंदर ये हमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। तो दोस्तों यही कुछ चीज़ें हैं पांच के आज कॉइन जो कि आप सब लोगों को सजेस्ट करने थे, जिसके अंदर मैंने आपको सजेस्ट किया ज़िलिका, उसके बाद मैंने आप सब लोगों को सजेस्ट किया शिबा, उसके बाद मैंने आपको सजेस्ट किया ओशन, फिर उसके बाद सजेस्ट किया S X P and then W R X coin. ये पांच कॉइन हो गए जो कि आप सब लोगों को सजेस्ट किए आज के इस वीडियो के अंदर। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। कॉइन्स जो मैंने रिकमेंड किए, आप इन सब चीज़ों को रिलेट कर पा रहे होगे कि किस तरीके से मार्केट में ऊपर की तरफ अच्छी खासी ग्रोथ दे सकते हैं आने वाले वक्त के अंदर। तो दोस्तों यही कुछ चीज़ें हैं, अपनी खुद की रिसर्च ज़रूर कर लीजिएगा ऑफकोर्स मार्केट में कोई भी पैसा इन्वेस्ट करने से पहले, क्योंकि रिस्क आपका है, रिवॉर्ड भी आपको ही मिलेगा। और अगर यहाँ पर प्रॉफिट कमाते हैं तो टोटली आप ही डिजर्व करेंगे वो प्रॉफिट। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद। आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।